Hello students, welcome back to Sachin math classes. जैसा कि हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है Descrete Mathematics. बेटा ये सेम हमारा बीएससी में भी है, या हम बीएससी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि दोनों में सेम मैथ, कोई चेंजेज नहीं है इसमें। काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी में बीएससी में ये मैथ होता नहीं है, और कुछ यूनिवर्सिटियों में, कुछ गिनी चुनी यूनिवर्सिटियों में बीएससी में भी मैथ होता है। तो सिलेबस दोनों का सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, सेम टॉपिक है, सेम सिलेबस है। इसमें आज का टॉपिक हमारा क्या होगा बेटा, POSET. अब आपको POSET से पहले मैं बताना चाहूँगा कि मैंने बहुत सारे टॉपिक POSET में, POSET से पहले कवर करा दिए। जैसे कि आप सभी को पता है ग्राफ थ्योरी, जो इसमें पूरा टॉपिक अप्रोक्सीमेट बीस लेक्चर लिए इसके ऊपर। फिर रेकरेंस रिलेशन आया, वो कराया। फिर हमारा ग्रुप थ्योरी टॉपिक आता है, जो एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा का है, वो यहाँ भी आता है, वो भी कराया फिर मैंने। फिर प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिक इंडक्शन आया, ठीक है। उसके बाद हमारा, उसके बाद हमारा मैट्रिक्स ग्राफ क्या होता है, उसके ऊपर पांच लेक्चर लिए मैंने। मैट्रिक्स ग्राफ हमारे सारे इंसिडेंस मैट्रिक्स, एडजेंसी मैट्रिक्स, उन सभी के ऊपर लिया। अभी हम उसके बाद मैंने ट्री पढ़ाया, ट्री का बेसिक लेक्चर लिया एक हमने थर्टी फोर्टी मिनट का। फिर अभी सेवन टॉपिक आज हमारा है POSET बेटा, कि POSET क्या होता है। और एट्थ लेक्चर है हमारा हैसे डायग्राम। तो बेटा ये POSET और हैसे डायग्राम दोनों ज्वाइंट है। अगर POSET समझ में नहीं आया तो हैसे डायग्राम को नहीं आएगा आपको, अगर POSET आ गया तो दोनों आ गए, ठीक है। तो दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, POSET सीखेंगे और ऐसे डायग्राम अब आज दो लेक्चरों में सीखेंगे, आज एक, एक नेक्स्ट लेक्चर में। तो आज POSET क्या होता है उससे पहले हम POSET के ऊपर बात करते हैं कि POSET होता क्या है। बेटा POSET की सबसे पहले आपको डेफिनेशन, मतलब फुल फॉर्म पता होना चाहिए कि पार्शियली ऑर्डर्ड सेट होता है हमारा, ठीक है। अब POSET के लिए, POSET के लिए मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, कोई भी रिलेशन हमारा POSET कब होगा, जब वो हमारा पार्शियल ऑर्डर रिलेशन को सेटिस्फाई करेगा। देखो समझना पहले मैं एक चीज बताऊंगा। हमारा क्या है, यहाँ पे कोई एक नॉन एम्प्टी सेट रहेगा एस, कुछ भी नाम दे लेना आपकी मर्जी है। उसके साथ कोई रिलेशन दिया है, मान लो हमारा दिया हुआ है वन टू थ्री, ठीक है, ये हमारा कोई सेट दिया हुआ एस, ठीक है, अलोंग विद रिलेशन, और यहाँ पे रिलेशन दिया हुआ है डिवाइड, ठीक है बेटा, डिवाइड रिलेशन क्या दिया हुआ है, डिवाइड दिया हुआ है, ठीक है। इस सेट टू बी POSET, ये रिलेशन जो हम बनाएंगे, इससे रिलेशन जो बनाएंगे वो POSET कब कहलाएगा, जब वो हमारा पी ओ आर मतलब पार्शियली ऑर्डर्ड रिलेशन को सेटिस्फाई करेगा। आप बोलोगे सर ये पार्शियली ऑर्डर्ड रिलेशन क्या होता है? भाई पार्शियली ऑर्डर्ड रिलेशन क्या होता है, देखो जो तीन प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करे। तीन प्रॉपर्टीज कौन कौन सी होती है बेटा हमारा, यहाँ पे सबसे पहले आता है, आप सभी को पता है रिफ्लेक्सिव, जो कि आप टेंथ से पढ़ते हुए आ रहे हो। उसके बाद आता है एंटी सिमेट्रिक, सिमेट्रिक पढ़ा है, एंटी सिमेट्रिक नहीं पढ़ा होगा, अभी पढ़ाएंगे आज आपको एंटी सिमेट्रिक। और तीसरा होता है ट्रांजिटिव बेटा, इन तीन प्रॉपर्टी को जो सेटिस्फाई करे उसको हम बोलते हैं पार्शियली ऑर्डर रिलेशन। अगर कोई रिलेशन हमारा पार्शियल ऑर्डर रिलेशन की तीन, ये तीन प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, POSET. तो ये था बिल्कुल हिंदी में बेटा, ठीक है। अब बात करेंगे बेटा कि रिफ्लेक्सिव, एंटीसिमेट्रिक और ट्रांजिटिव होता क्या है। या तो एग्जाम में ये डेफिनेशन लिख सकते हो आप, नहीं तो दूसरी क्या लिखोगे, मैंने और करके लिखा भी हुआ है यहाँ पे, in on empty set S along with a relation R satisfy the following property. सबसे पहले आता है बेटा रिफ्लेक्सिव। बेटा रिफ्लेक्सिव में सभी को पता हुआ है, आपको सभी को पता है, बिल्कुल कॉमन है बेटा। हमारा ए कोई एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहा है एस से, ठीक है। अभी हमारा क्या एग्जिस्ट करना चाहिए, there exist A comma A भी हमारा अगर रिलेशन are में सेटिस्फाई कर जाए तो उसको क्या बोलेंगे हम, रिफ्लेक्सिव। चलो एग्जाम्पल के साथ साथ समझते रहेंगे। जो मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको एक एग्जाम्पल दिया यहाँ पे वन टू थ्री का रिलेशन क्या दिया बेटा मैंने, डिवाइड। तो वन वन को डिवाइड करेगा, वन टू को भी डिवाइड करेगा बेटा, वन थ्री को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। उसके बाद टू टू को डिवाइड करेगा बेटा, टू थ्री को डिवाइड नहीं करेगा, थ्री थ्री को डिवाइड करेगा। बस ये रिलेशन हमारा बन रहा है, आपने देखा हो तो अभी डिवाइड के, के तरीके से मैं सॉरी डिवाइड, ठीक है, ये रिलेशन बन रहा है। अब रिलेशन में ए कोमा ए मतलब यहाँ पे एलिमेंट में कौन कौन सा वन है, टू है, थ्री है, मतलब वन कोमा वन होना चाहिए, है बिल्कुल, टू कोमा टू होना चाहिए, है, थ्री कोमा थ्री, तो बिल्कुल सी बात है रिफ्लेक्सिव क्या है, ये रिफ्लेक्सिव है क्योंकि ए कोमा ए भी है इसमें वन, अरे ये एलिमेंट ए से उठाया हमने तो वो रिलेशन में है ना वन कोमा वन, फिर बी उठा लो। अब मान लो ए उठाया, कोई बी एलिमेंट उठा लो ऐसे, क्योंकि हमने टू ले लिया तो टू कोमा टू है ना, थ्री कोमा थ्री है ना, तो उस चीज को बोलते हैं बेटा हम रिफ्लेक्सिव, ठीक है। अब थोड़ा रफ करता हूं यहीं पे आपको आगे, अब आपको इसको इस बेटा ये लेक्चर समझ में नहीं आया तो ऐसे डायग्राम को, ऐसे डायग्राम बनाने के लिए हमें किस चीज की जरूरत पड़ेगी बेटा, POSET की जरूरत पड़ेगी। जो रिलेशन POSET रहेगा उसका हम ऐसे डायग्राम ड्रॉ कर सकते हैं। अगर POSET ही नहीं आता तो ऐसे डायग्राम भी नहीं आएगा आपको। अब देखो बेटा, अब दूसरा आता है बेटा एंटीसिमेट्रिक। क्या है एंटीसिमेट्रिक बेटा, ठीक है। एंटीसिमेट्रिक में क्या होगा बेटा, हम एंटीसिमेट्रिक में हम दो एलिमेंट उठाएंगे। क्या उठाएंगे, दो एलिमेंट, ए और बी उठा लिया, किससे, एस सेट, जो हमने सेट एस लिया ये वाला, इसे दो एलिमेंट उठाए बेटा, ठीक है। तो इसमें क्या है, A comma B B and B comma A, उसका उल्टा, दोनों क्या है रेकरेंस रिलेशन में होंगे, ठीक है। मतलब ये है तो इसका ये भी होना चाहिए, और then उसके बाद क्या होना चाहिए, ए कोमा बी होना चाहिए। ए किसके इक्वल होना चाहिए, बी के इक्वल होना चाहिए। उस चीज को हम एंटीसिमेट्रिक बोलते हैं। अगर ए कोमा बी है और बी कोमा ए हो जाए तो उसको बोलते हैं सिमेट्रिक। एंटी में क्या है, उसके बाद ये तो होना ही चाहिए, उसके बाद ए इक्वल टू बी होना चाहिए हमारा। क्या होना चाहिए, ए कोमा बी होना, ए इक्वल टू बी होना चाहिए। अब देखो इस रिलेशन को दोबारा से इसी एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं बेटा। बहुत सारे एग्जाम्पल भी करेंगे, ऐसी बात नहीं नहीं करेंगे। अभी हमने यहां से वन कोमा वन उठा लिया, ठीक है, ये ए है, ये बी है बेटा। अब अगला रिलेशन क्या चाहिए हमें, बी कोमा ए चाहिए बेटा। अब बी क्या ले, वन। अब वन के लिए बेटा यहाँ पे कौन सा है, ये है, बी क्या है वन और ए क्या है वन, उल्टा कर दो, इसका उल्टा ही तो करना, ए है कोमा बी था, बी कोमा ए करना, उल्टा कर दे वन कोमा वन। अब ए की वैल्यू कितनी है वन, बी की वैल्यू कितनी है वन, अरे one is equal to one आ तो गया हमारा। तो इसको हम क्या बोलेंगे बेटा, एंटीसिमेट्रिक। अब बात आ जाती है रिफ्लेक्सिव। बेटा नहीं समझ में आया तो दोबारा और आगे एग्जांपल बहुत सारे लेंगे, वहां पे और दोबारा से अच्छी तरह समझाने की कोशिश करूंगा। पहले अभी तो मोटा मोटा समझा रहा हूं आप लोगों को कि समझ में कुछ तो आए। ट्रांजिटिव, अब आते हैं ट्रांजिटिव बेटा। ट्रांजिटिव में क्या तीन एलिमेंट उठाते हैं, ए बी और सी। ये किससे उठाते हैं, सेट से। अब क्या होना चाहिए, ए कोमा बी बेटा, बी कोमा सी बेटा, ये हमारे बिलोंग करना चाहिए आर से। तो उसके साथ साथ हमारा then क्या करना चाहिए, ए कोमा सी भी बिलोंग करना चाहिए आर में, ए कोमा सी भी बिलोंग करना चाहिए। अब चलो उठाते हैं ये, ठीक है। अब उठा के एक एग्जाम्पल समझाता हूं यहीं आपको, क्योंकि ये इलेवेंथ का टॉपिक है बेटा, इसलिए मैं ज़्यादा इस पर ध्यान दे नहीं रहा, क्योंकि आपको पूरा अच्छी तरह आता होगा ऑलरेडी। वन कोमा वन ये ले लिया बेटा ए कोमा बी। अब आता है B comma C, B comma C, B तो हम वैल्यू वन है तो वन लेंगे। अब सी क्या लेंगे बेटा, देखो यहाँ पे वन कोमा टू भी ले सकते हैं, वन कोमा थ्री भी ले सकते हैं, क्योंकि ये हमारा आ सकता है ना one comma two, one comma three भी आ सकता है बेटा, और वन वाले आएंगे बेटा, बी क्या है वन है बेटा, तो वन वाले हमारे तीन एलिमेंट है बेटा, one comma two, one comma three और वन कोमा वन तो हमारा ऑलरेडी है ही, वन कोमा वन भी हो सकता है ना बेटा, one comma one, one comma two और वन कोमा थ्री, तीन एलिमेंट आ गए। अभी हमारा क्या एग्जिस्ट करना चाहिए बेटा, ए कोमा सी। तो देखो ए कोमा सी, ए की वैल्यू कितनी है वन, सी की वैल्यू कितनी है वन। दूसरा देखो वन टू हो जाएगा, वन और थ्री हो जाएगा। देखो वन कोमा वन एग्जिस्ट कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है, वन कोमा टू एग्जिस्ट कर रहा है, कर रहा है, वन कोमा थ्री एग्जिस्ट कर रहा है, कर रहा है। तो बेटा ये ट्रांजिटिव भी है कि नहीं है, है ना, बिल्कुल यही तो इसी ये तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर गए। अब सबसे पहली प्रॉपर्टी कौन सी थी, रिफ्लेक्सिव, दूसरी क्या थी एंटीसिमेट्रिक, और तीसरी क्या थी ट्रांजिटिव। देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ रिफ्लेक्सिव, अब पढ़ते हैं इसको। कोई ए एलिमेंट उठाया सेट एस में से, तो हमारा ए कोमा ए भी एग्जिस्ट कर जाए, उस चीज को क्या बोलते हैं बेटा, रिफ्लेक्सिव, जो कि एग्जांपल की हेल्प से आपको बताया। अब आता है एंटीसिमेट्रिक। बेटा दो एलिमेंट उठाए ए और बी किसी सेट एस से, दो ए कोमा बी भी रिलेशन are में हो और बी कोमा are भी हो, तो उसके बाद ए और बी क्या होना चाहिए, दोनों इक्वल होना चाहिए। तो ये भी था हमारा। अब तीसरा था ट्रांजिटिव। बेटा ट्रांजिटिव में हमने तीन एलिमेंट उठाए किसी सेट एस से, ठीक है, तो रिलेशन ए कोमा बी भी रिलेशन are में होना चाहिए, बी कोमा सी भी होना चाहिए। तो बेटा ये दोनों है तो हमारा ए कोमा सी भी रिलेशन are में होना, सॉरी रिलेशन are में होना चाहिए, तो उस चीज को बोलते हैं ट्रांजिटिव। अब तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो गई, then relation R is called partially order relation and set S is called poset. ठीक है बेटा, जो रिलेशन are है बेटा, देखो मैं समझाता हूं, यहां समझना, ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। जो रिलेशन are है बेटा वो तो किस पर क्या हो जाएगा, पार्शियली ऑर्डर रिलेशन हो जाएगा, और जो सेट एस है उसको हम क्या बोलेंगे बेटा, POSET. सेट को क्या बोलेंगे, POSET, और रिलेशन जो आया उसको क्या बोलेंगे, पार्शियली ऑर्डर रिलेशन। अब इसको डिनोट कैसे करते हैं बेटा, डिनोटेड बाय इसको डिनोट करते हैं एस कोमा आर। एस क्या है सेट, आर क्या है रिलेशन। इसको ये लिखने का तरीका है बेटा, ठीक है। अब चलते हैं एग्जाम्पल पे। बेटा पहला एग्जाम्पल देखो, जो कि मैंने अभी आपको समझाया भी, एक बार फिर दोबारा से हम कोशिश करेंगे और अच्छी तरह इसको समझाने की, ठीक है। बेटा ए हमारा दिया हुआ वन टू थ्री, ठीक है, तो रिलेशन हमारा गिवन है ऑलरेडी आपको दिया हुआ, बहुत अच्छी चीज अगर दिया हुआ है तो one comma one, two comma two, three comma three, ठीक है। अब ये POSET है कि नहीं ये चेक करना है हमें। अब ये POSET चेक करने के लिए हमें तीन प्रॉपर्टी पता होना चाहिए बेटा। सबसे पहले रिफ्लेक्सिव, दूसरा है हमारा एंटीसिमेट्रिक और तीसरा है हमारा ट्रांजिटिव, ठीक है बेटा। अब रिफ्लेक्सिव कब होगा? जब हम इसमें से कोई एलिमेंट वन उठाया, मान लो थोड़ी देर के लिए पहला क्या एलिमेंट क्या है, वन है हमारा, हमने वन उठा लिया किसी सेट, सॉरी ए है हमारा सेट, तो हमारा क्या एग्जिस्ट करना चाहिए, there exist one comma one, one comma one exist करना चाहिए रिलेशन आर के अंदर, जो कि कर रहा है हमारा, ठीक है। अब मान लो टू उठा के देखो, अब टू कर रहा है तो टू कॉमा टू भी हमारा एग्जिस्ट कर रहा है, थ्री उठा के देखो तो थ्री कॉमा थ्री भी कर रहा है, तो मतलब यहां आप लिख सकते हो कि ये क्या है, रिफ्लेक्सिव है, ठीक है बेटा। अब आ जाता है एंटीसिमेट्रिक। एंटीसिमेट्रिक के लिए बेटा कुछ नहीं, जो बेटा मैं ये देखो यहाँ पे याद रखना, जो मैंने आपको ये पढ़ाया है पहले एग्जाम में ये लिखना, जब क्वेश्चन करो ना तो मैं notes दूंगा आपको तो ये लिख के दूंगा सब कुछ। अभी ये आपको पहले लिखना है, then मैंने जब भी क्वेश्चन समझाया वैसे करना, ये प्रॉपर्टीज आपको लिखना है यहाँ पे, ठीक है। अब आता है एंटीसिमेट्रिक। बेटा एंटीसिमेट्रिक में क्या है, ए कोमा बी उठाया, सॉरी आपको बिल्कुल बेसिक से समझाते हैं इसको भी। हमने ए और बी दो एलिमेंट उठाए सेट ए से, तो हमारा ए कोमा बी भी बिलोंग करना चाहिए रिलेशन आर में, एंड बी कोमा ए भी बिलोंग करना चाहिए आर में, और उसके बाद then उसके बाद ए इक्वल टू क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। अब उठा लेते हैं दो एलिमेंट बेटा, ए और बी, ठीक है बेटा, दो एलिमेंट उठा लेते हैं। सबसे पहले ए मान लो हमने ले लिया वन, ठीक है, ये उठा लिया, ए और बी क्या ले लिया हमने, वन वन ले लिया बेटा, ठीक है। अब ये बिलोंग कर रहा है आर में, तो इसका उल्टा करेंगे तो वन कोमा वन भी हमारा बिलोंग करेगा आर में, तो दोनों ए इक्वल टू बी हो गया, one is equal to one हो गया, तो हम बोल सकते हैं ये क्या है, एंटीसिमेट्रिक है, है कि नहीं है बेटा। अब मान लो हम उसमें से टू टू उठा ले, तो उल्टा भी बी भी टू टू ही होगा, दोनों इक्वल आएंगे। अब मान लो रिलेशन में से थ्री थ्री उठा लिया हमने, ठीक है, तो थ्री थ्री उठाया तो थ्री थ्री ही होगा, ए बी फिर इक्वल हो जाएगा हमारा, तो बेटा ये भी क्या हो जाएगा हमारा एंटीसिमेट्रिक। अब बात करते हैं ट्रांजिटिव के ऊपर। हम ट्रांजिटिव के ऊपर भी सेम है बेटा, कुछ नहीं है। देखो हमने उठाया वन वन मान लो, ठीक है, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू वन। अब आपको पता है बी और सी होता है, उसके बाद बी की वैल्यू क्या लेंगे वन। अब वन वाले कौन कौन से सेट है बेटा, वन वाला वन एक ही सेट है, वन कोमा वन, यहां से ए कोमा बी लिया बेटा। अगला क्या होता है, बी कोमा सी, और लास्ट क्या होता है सी कोमा ए, तो ए की वैल्यू क्या है वन और सी की वैल्यू क्या है वन, तो ये भी क्या हो जाएगा बेटा हमारा ट्रांजिटिव। हम मान लो टू उठा लेते हैं, टू कोमा टू, तो ये ए कोमा बी होता है, यहाँ क्या आता है बी कोमा सी, और लास्ट में क्या होता है C comma A comma C sorry, ठीक है। तो B C B C B C B की वैल्यू क्या होनी चाहिए टू, टू वाले कितने हैं एलिमेंट है टू टू ओनली, तो यार बिल्कुल समझ टू टू ही होगा ये भी हमारा, तो इसको बोलते हैं बेटा ट्रांजिटिव, ठीक है। ये इतने इजी इजी क्वेश्चन है, इनको बड़ा आराम से ध्यानपूर्वक करना आप लोगों को, ठीक है। अब आ जाता है वन टू थ्री, हमारा एक रिलेशन और दिया हुआ है, ठीक है, जिसमें हमारा दिया हुआ है x is greater than y, हमारा x हमेशा बड़ा रहेगा y से, तो बिल्कुल इसमें क्या रिलेशन बनेगा, रिलेशन दिया हुआ हम लोगों का ये। अब देखो क्या रिलेशन बन सकता है, वन कोमा टू नहीं हो सकता, वन कोमा थ्री नहीं हो सकता क्योंकि वन हमारा छोटा है, टू कोमा थ्री नहीं, टू टू कोमा थ्री नहीं हो सकता। अब इक्वल का साइन भी है तो वन कोमा वन हो सकता है हमारा, टू कोमा टू भी हो सकता है हमारा, थ्री कोमा थ्री भी हो सकता है हमारा। आप देखो three comma two, three comma two भी हो सकता है हमारा, और थ्री कोमा वन भी हो सकता है हमारा। ये सेट बन गया हमारा। अब इसका फिर दोबारा से रिफ्लेक्सिव निकालो। रिफ्लेक्सिव निकालने के लिए ये बना दिया ना, x ग्रेटर देन ये हो गया वन, वन से छोटा है, वो इक्वल है, छोटा नहीं है, तो टू टू थ्री थ्री, थ्री हमारा ग्रेटर है टू से, थ्री हमारा ग्रेटर है वन से, ठीक है। ये हमारा रिलेशन बन गया। अब रिलेशन से रिफ्लेक्सिव बेटा, हमने कोई एलिमेंट ए उठाया जो कि हमारा किस में बिलोंग करना कर रहा है ए में, तो ए क्या वैल्यू हमने मान लो वन लिया, तो वन कोमा वन भी हमारा बिलोंग करेगा रिलेशन are में। टू उठाएंगे तो टू भी करेगा, थ्री उठाएंगे थ्री भी करेगा, तो ये हो गया बेटा हमारा रिफ्लेक्सिव। अब कर लेते हैं एंटी। मान लो हमने कोई एलिमेंट उठाया ए और बी, मान लो हमने उठा लिया कोई भी दो एलिमेंट जो हमारा मन करे, ठीक है, वन कोमा वन ही उठा लिया, हमारा बिलोंग कर रहा है ए से, ठीक है। अब इसमें वन कोमा वन है, ये भी बिलोंग करेगा रिलेशन are में, और इसका उल्टा कर दे तो वन कोमा वन भी करेगा, बिलोंग करेगा आर में, तो और A is equal to B भी हो रहा है क्योंकि one is equal to one ही है हमारा, ए और बी की वैल्यू सेम है, तो एंटीसिमेट्रिक भी हो गया, ठीक है बेटा। ऐसा नहीं है, देखो मैं यहाँ पे कुछ चीजें बताता हूँ, अभी आपका क्वेश्चन आ सकता है थ्री टू को उठा लेना, मैं क्लियर कर दूंगा आपको। तो हमारा इधर क्या आ जाएगा टू थ्री हो जाएगा बेटा, ये ए की वैल्यू, ये बी की वैल्यू, ये बी की वैल्यू, ये सी की वैल्यू, ए की वैल्यू कितनी है थ्री, बी की वैल्यू कितनी है टू। तो बोलेगा सर ये तो इक्वल नहीं है बेटा, इसमें कोई भी एक भी अगर कर रहा है ना हमारा सेटिस्फाई, तो उसको हम क्या बोलेंगे एंटीसिमेट्रिक। जो नहीं कर रहा उसको छोड़ दो, जो नहीं कर रहा उसको ड्रॉप कर दो, हमें कोई भी करके दिखाना है उसके अंदर होना चाहिए। आगे हैसे में भी ऐसे ही होगा हमारा, ठीक है। तो सिमिलरली हम एंटी इसमें ट्रांजिटिव करेंगे तो ट्रांजिटिव भी हो जाएगा, ठीक है। अब आपको ये क्वेश्चन दोनों क्या करना है, घर से करना है बेटा। ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर आपको प्रैक्टिस करना है, और क्वेश्चन नंबर फाइव भी एक और दे देता हूं आपको, ये आपको प्रैक्टिस करके लेके आना है। अब नया चीज सीखते हैं। इसमें आता है बेटा एक कंपेरेबल एलिमेंट और एक नॉन कंपेरेबल एलिमेंट। बेटा जब जो पार्शियली ऑर्डर सेट है हमारा ए, उसमें दो एलिमेंट है हमारे ए और B, are said to be comparable. को कंपेरेबल कब होगा, जो हम निकाल रहे हैं ए कोमा बी और दूसरा हम निकाल रहे हैं बी कोमा ए, या तो एक आइदर या फिर ये, दोनों में से एक एग्जिस्ट हो गया ना, या तो ये एग्जिस्ट हो गया। मान लो अभी थोड़ी देर पहले हम पढ़ रहे थे वन कोमा टू और हमारा टू कोमा वन उल्टा होता था, मान लो या तो ये एग्जिस्ट कर जाए रिलेशन are के अंदर, ठीक है, ये ना करे तो भी कोई दिक्कत नहीं, तो वो क्या हो जाएगा, कंपेरेबल सेट हो जाएगा। एग्जाम्पल देखते हैं, या तो ये करना चाहिए या ये करना चाहिए, आइदर और और। देखो अभी हमारा ये दिया हुआ है रिलेशन क्या है, डिवाइड दिया हुआ है, तो ये हमारा रिलेशन बन गया बेटा। अभी हम मान लो कुछ भी उठा ले, वन कोमा ए, कोई भी दो एलिमेंट उठा लो, हमने ए उठा लिया वन ले लिया, बी हमने फोर ले लिया, ठीक है, तो ए बी किया, ए बी क्या आया, वन कोमा फोर आया हमारा, जो कि रिलेशन are में सेटिस्फाई कर रहा है, ये रहा। बट इसका उल्टा कर दे, फोर कोमा वन करे, कि रिलेशन are में बिलोंग कर रहा है, भाई नहीं कर रहा, not belong to are, तो नहीं करे तो कोई दिक्कत नहीं है ना, हम लोगों को एक करना चाहिए, बट क्या है, एक करना चाहिए, तो एक हमारा कर रहा है, तो ये क्या हो गया बेटा हमारा कंपेरेबल एलिमेंट, ठीक है। और इसी प्रकार से औरों को चेक कर सकते हैं, ये वन इसका हो गया, वन सिक्स का करके देखो, वन सिक्स का उल्टा है नहीं है, तो ये क्या हो गया बेटा, ये तो कंपेरेबल हो गया। वन सिक्स क्या हो गया, नॉन कंपेरेबल, मतलब ना तो ये एग्जिस्ट करे और ना ये एग्जिस्ट करे, सॉरी वन सिक्स, सॉरी यार देखो मैं गलत बोल गया यहाँ पे, थोड़ा सा सुनना, पहला बिल्कुल सही बोला है, ठीक है। अभी मान लो दो एलिमेंट ले लिया आपने, ये लिया, अभी अगला एलिमेंट ले लिया आपने ए एट ले लिया और बी आपने वन ले लिया, ठीक है। अब ए कोमा बी किया तो क्या आ गया, एट कोमा वन, बिलोंग कर रहा है रिलेशन are के अंदर, नहीं कर रहा। इसका उल्टा वन एट कर रहा है बिलोंग are में, नहीं कर रहा, तो ये क्या हो गया बेटा हमारा नॉन कंपेरेबल। ये क्या हो गया बेटा हमारा नॉन कंपेरेबल, क्या हो गया, नॉन कंपेरेबल एलिमेंट है हमारा, ठीक है। कंपेरेबल समझ में आ गया आपका, कंपेरेबल कौन कौन से हैं हमारे, ठीक है। अब यहां से देखो ये समझ में आ गया कंपेरेबल एलिमेंट कौन से हैं, नॉन कंपेरेबल एलिमेंट हमारे कौन कौन से हैं, ठीक है। तो यहां से देखो अभी लिखना कैसे है एग्जाम में भी आपको ये ध्यानपूर्वक सुनना अभी, ठीक है। इसको रफ कर लिया बेटा। अभी एग्जाम में पूछे कंपेरेबल, कंपेरेबल एलिमेंट कौन से हैं अभी, कंपेरेबल एलिमेंट, ठीक है। अभी आपने वन का रिलेशन बनाया बेटा, बनाया ना, तो हमारा वन क्या है, कंपेरेबल है, वन और सिक्स हमारा लिखा ना, और वो भी हमारा कंपेरेबल है। अभी आप थोड़ी देर के लिए फोर और सिक्स को उठाओ, ठीक है, ए फोर ले लिया, सिक्स ले लिया, ये हमारा बिलोंग कर रहा है आर में, फोर और सिक्स कहीं कर रहा है, नहीं कर रहा। इसका उल्टा करें सिक्स और फोर कर रहा है बिलोंग कहीं, कोई सा भी नहीं कर रहा। तो फोर और ये रिलेशन क्या हो गया बेटा हमारा, नॉन कंपेरेबल। तो यहां हम लिखेंगे four and six are non comparable. ठीक है, जैसे कर रहा था वन और फोर का लिया हमने, फोर और वन लिया उल्टा, तो हो रहा है हमारा, तो यहाँ लिखेंगे one and four are comparable. और यहाँ नहीं कर रहा था तो फोर और सिक्स are non comparable. तो ये था कंपेरेबल की डेफिनेशन। अब नॉन कंपेरेबल, नॉन कंपेरेबल में ना तो ये करे और ना हमारा ये करे। तो यहाँ पे हम इस सेम एग्जाम्पल लिया तो लिख सकते हैं ना फोर एंड एट are, जो ये दिखाएंगे पहले फोर और eight not belong to R और एट और four not belong to R. तो ये क्या है हमारा फोर और एट are non comparable. यहां दिखाना let A is equal to four, B is equal to A और A comma B belong to R, but यहाँ पे नॉट बिलोंग टू आर हो रहा है हमारा, तो हमारा ये क्या है फोर और एट क्या है नॉन कंपेरेबल एलिमेंट। तो कंपेरेबल नॉन कंपेरेबल POSET क्या होता है बेटा, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। और नहीं आया तो ये एग्जाम्पल ट्राई करना, और नहीं हो रहा हो तो notes में मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, आप जाके notes ले सकते हो। और हाँ मैं बता सकता हूँ मैं आप लोगों के लिए हेल्पफुल के लिए, जो एमएससी की मैं बहुत सारे मैथ कंप्लीट करा चुका हूँ। सबसे पहले triple A, advance abstract algebra, ordinary differential equation, partially differential equation, real analysis, ठीक है बेटा, Descrete Mathematics चल रहा है हमारा, उसके बाद integral equation and boundary value problem, उसके बाद बेटा हमारा मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड, उसके बाद बेटा हमारा फ्लूइड मैकेनिक्स, उसके बाद मैकेनिक्स, उसके बाद tenth COV, calculus of variations. ये बहुत सारे मैथ मैं अभी तक कंप्लीट करा चुका हूं। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो फ्री बिल्कुल अवेलेबल है यूट्यूब पे। किसी का और सिलेबस बच रहा हो तो मैं इसमें बताते रहना, कमेंट करते रहना, वो टॉपिक भी इनमें प्लेलिस्ट में हम ऐड करते हुए चलेंगे। हाँ, अगर आपको notes चाहिए बेटा तो notes मात्र हंड्रेड रुपीज में आप नीचे एक टेलीग्राम चैनल दिया हुआ है, उसका लिंक दिया हुआ है, उस पर मैसेज कीजिए, मात्र हंड्रेड रुपीज़ में आपको notes प्रोवाइड करा दिया जाएंगे। एक colourful notes plus some additional topic जो आपके यूनिवर्सिटी में नहीं रहे वो notes में मैं ऐड करके आपको प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है बेटा, तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और नेक्स्ट टॉपिक एक बार आप थोड़ा देख लीजिए। अगला रहेगा बेटा हैसे डायग्राम, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन या सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में रखा हुआ मिलेगा, लेकिन POSET पढ़ के आना आपको। ठीक है, दिखा देता हूँ। ए Partially Order Set, ये लेस देन इक्वल टू का साइन नहीं है बेटा, ये हमारा रिलेशन सिंबल है जो हमें आगे आपको पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो अगर POSET आपको नहीं आता तो ऐसे डायग्राम आपको नहीं आएगा क्योंकि सेम है। ठीक है, और ऐसे डायग्राम में मैं POSET में पढ़ाऊंगा भी नहीं आपको क्योंकि मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। ठीक है, तो मजे करते रहिए, एंजॉय करते रहिए और notes ले लेना, नीचे आपको मिल जाएंगे। Thank you.